असलाम अलेकुम चलिए स्टार्ट करते हैं उर्दू फॉर विगनर्स जीरो से उर्दू सीखों का क्लास टू क्लास वन में मैं वन यानि की अलिफ से लेकर बड़ी ये तक 38 लेटर उर्दू का मैं बता दी थी उसको अगर आप लोग याद कर लिए ना तो आपको उर्दू सीखने से कोई नहीं रोख सकता अलिफ से ये तक उर्दू अल्फाबेट आपको याद होना चाहिए तब ही आप उर्दू सीख पाएंगे जिससरा आप हिंदी को सीखने के लिए ककःअगा वाणमाला याद करते हैं आप लोग उर्दू सीखने के लिए वर्दू सीखने के लिए अल्फाबेट को याद करना ही पड़े गा और ऐसे याद कीजिए जैसे कि मैं अर्दू में पूछती हूँ सौरी हिंदी में पूछ अगर मैं पूछू आप लोग उसे कि ग्यां लिखकर दिखाईए तो आप लोग ग्यां लिखकर दिखाईए तो आपके माइंड में आ जाएगा कि हाँ ऐसे लिखा जाता है और आप लोग लिखकर दिखाईए तो लिखकर दिखाईए तो लिखकर दि दिखा दें मीम मैं बोलू तो आप क माइन्ड में जाना चाहिए कि हम मीम इस तरह लिखा जाता है आप लिखकर दिखा दे लाम लिखकर दिखा दे ऐसे फिट हो ना चाहिए ऐसे उस उर्दू अलफबेट एक वान से लेकर थाटी एट लेटर को ऐसे माइंड में फिट कर लिजे ना कि अगर आप सोई रहे हैं अगर सपने भी में भी कोई आ कर पुछे ना कि जरा उर्दू अलफबेट सुनाओ तो आप लोगों मुलें उर्दू अलफबेट अलिफ ब याद करना बच्चों का खेले पांच मिनट में आप लोगों से याद हो जाएगा तो आप लोग क्लास वन देखिएगा वन से लेकर थाटी एट लेटर याद करना है तब ही आप उर्दू सीखेंगे चली आगे बढ़ते हैं को कैसे लिखा जाता है उर्दू में हिंदी वर के से का हो रहा था उसी तरह काप से का होगा और जिस तरह के में एच जोड़ रहे थे तो खा हो जा रहा था के एच से खा उसी तरह काप में एच जोड़ देंगे और एच को उर्दू में हे बोलते हैं और यह है तो जैसे ही काप को इतना दूर से काट कर और हे जोड़ दें िइसमें के से का बोल रहा थे लिए पag तो खा उसी तरह च उस्य तरह जबर में के सब्सक्राइब और जाबर दाने को तो मैं पहले वाली दिए नाय। टुपी जबर भान को घी आ कितुसे लिए2018 कर सब्सक्राइब उससे जबर कर जैसर्भलुन कर वेघु का अल। और उस पर जबड लगा दीजिए क्या हो जाएगा गा मुझा नहीं होता है लेकिन फिर भी एक-दो जगा यूज हो जाता है अब देखिए चाओ, C, H से चाओ होता है, उर्दू में चे से चाओ होता है, उर्दू में चे से चाओ, चे इस तर लिखाता है, बीच में तीन तो नुकता बिंदू रहता है, तो चे से चाओ, और जैसे ही C, H से चाओ होता है, C, H में एक और जोड़, एक और H जोड़ेंगे तो C double H से 6 होता है उसी तरह उर्दू में भी 6 से 6 होता है और 6 में जैसे यह H जोड़ेंगे यानि कि हे जोड़ेंगे तो 6 में हे मिला के 6 और 6 के उपर जबर लगा दिजिए तो 6 जबर 6 तो 6 ठीक है ऐसे लिखेंगे और लिखने का भी practice किजिएगा अब देखिए जे से जबर के उपर जबर तो जबर जबर उसी तरह यह होता है यह तो यह यह इस तरह हो गया इस पर नुकता रहे गए एक वाई इन से यह और यह यह हो गया यह टी से टा तो उर्दू में टे से टा होता है उर्दू अलफावेट में बताई हूं तो टे से टा और जैसे टी एच से ठा होता है तो आप भी टे में है मिला दीजिए यानकी है मीला दीजिए जहां जहां पर H हे न वहां पर हमिला दीजिए तो T से टो रटे में हमीला दीजिए तो ठो δ डू तो डाल से डू और yat JOHN वहा है उस्थ से तरह अब भी में च मिला दीजिए यह रहा है यह होता है और इसको कभी-कभी ना भी पढ़ा जाता है तो देखिए यह न से न और यह उर्दू में न को क्या बोला जाता है नून तो यह हो गया नून से न ती से ता तो उर्दू में किसे बोला जाता है तो ते से ता तो यह हो गया ते से ता जैसे ही आप इंग्लिस में ट मिला दिजे कि यह मिला दिछे इतना काठ कर और यह मिल गया है तो त में मिलाके थे और इस पर जबढ लगादी जैसे जैसे आप इंग्लिस में इस मिलाएंगे उसी आप रोग उर्दू में भी ह Ay मिला दीजिएगा हूं थेकर अब आगे देखिए पसे पस्सान और जैसे हे पस हो रहा था ये ज़ूड़ा। गोला था उसी त्रह पसे पा हो घ्यक्रती यानि की हे जोड़ेंगे तो फा हो जाएगा तो पा फा ठीक यह इस तरह मैं दीवों तो कोई दिकत नहीं न ऐसे इसका मतलब होता है तीन ठो नुकता है तीन ठो निक तक इस तरह दिया जाता है बिंदू यहां पर तीन ठो बिंदू है बी से बा उसी तरह उर्दू में क्या होता है ब और उस पर पर चबर तो भी से बाध्य से वाध्य से बहुस्य बेम में मिलाकर थीक्च है M से माँ तो देखिए यहाँ पर मीम से होता है टो म vi ना म्AI टो यह म्हीं से योज ये इस यो ये से य, आर से र, तो ये हो गया है, रे से र, उर्दू में, यहाँ पर इंग्लिस में र, उर्दू में र, इल से ल, तो उर्दू में लाम से ल, ठीके, डबलू अभी से व, यहाँ पर वाउ से व, वाउ, बहुत सिंपल वर्ड है, इसको याद करना बहुत असान है, वाउ, तो इस तरह इसलिए इस इस से स और यह उर्थू में बड़ी शीन यह हो गया आपका 100 एस से 100 उसे लिए छोटी सीन से 100 देखें, छोटी सीन को इंग्लिश में बोलते हैjos और ब displacement को उर्दू में बोलते हैं बड़ी सीन को इंग्लिश में बोलते हैjos simple तो यह होता है यह वाला 100 और एस एस से यह वाला 100 ठीक आगे बोड़ी है एच से हा तो यह वाला हे से इसको बोले जाता है हे चोटा सा गोल रहता है तो हा और एक यह वाला भी होता है इसका भी मतलब भी हा ही होता है देखिए यह वाला हा यहां पर यूज होना है गाफ मेहे मिलाकर घे तो यही वाला है जिसमें यह जूर जाएगा उसका मतलब चे होता है अब देखिए काफ में है मिला कर खे चे में मिला कर छे तो यही वला है दोना का मतलब एक ही होता है अब देखिए छो के इस एच से छो आप लोग याद करते हैं इंगलिस में उसी तरह के को उर्दू में क्या बोलते हैं काफ के को उर्दू में क्या बो हैं तो इस कुर्दू में बोलते हैं बड़ी सीन तो काफ और से छ चать कफ देख से रो तो इसी को जोड़ दिया गया इस में देखिया यह रो जो है न रो इसको एकों रहा चोटा कर स्थी बनकर इसी देखिए इसमें ते है रे है और अलिफ है यह देखिए गया जी वाइन से गया और गाफ यह अलिफ से यह हो गया सिंपल आप लोगों का कखा अगा उर्दु में बहुत आसान है बस आप लोग एक बर किसी वितर आपको माइंड में फिट करना है अब देखिए अब बात आती है अलिफ से अलिफ का प्रणन्सिये सुन क्या होता है अलिफ का मतलब अलिफ का मतलब बताई थी इसके पहले वाली वीडियो में क्लास वन अलिफ का मतलब होता है अब मालिजी आपको आ लिखना है क्या लिखना है तो किस से होगा अ बताईए अलिफ पर जैसे ही जबर दिय जाता है या फिर सिर्फ अलिफ का मतलब होता है तो अब आ कैसे बनेगा तो देखिए आ बनाने के लिए एक और डिजाइन आता है यह अलिफ है इसके उपर यह वाला सिंबल बना दीजिए यह वाला सिंबल को बोलते है न उर्दू में क्या बोला जाता है मद क्या बोला जाता तो अलिफ मद आ हो जाएगा तो यहां पर अलिफ का मतलब हो रहा था यानकि अलिफ के उपर जबर लगाई यह फिर नहीं लगाई यह जबर का मतलब होता है तो अलिफ जबर आ चली लगा ही दे रही हूं और अलिफ पर जैसे ही मद लगाएंगे ना तो अलिफ मद आ तो तो हम क्या करेंगे पे के उपर लगा देंगे लेकिन ऐसा नहीं होता हागी न बेपर न ते पर या अलिव को छोड़कर जितने भी अंपर Kimण लगेगा और जैसे ही मद लगेगा इसका मतलब हो जाएगा अब आप बोलेंगे तो ठीक है हमको बा बनाने के लिए जब हम बे पर मद नहीं लगा सकते हैं तो हम बताए बा कैसे बनाए बा कैसे बनाए हमको बताए ट्रिक तो देखिए बे से तो बा होता है बे जबर बा से बा लेकिन बा बनाने के यह देखिए क्या होता है यह गया और बबनाने के लिए इतना आधा काट कर दिजिए और इस पर अलिप जोड दिजिए और ते जबर ता होता है ना ते जबर ता और ता बनाने के लिए बस इतना आधा इसको काट दीजिए इतना काट कर और इस तरह अलिफ जोड़ दीजिए तो यह हो गया ते अलिफ जबर ता पा है ना तो देखिए पा बनाने के लिए देखिए पे जबर पा होता है पे जबर पा ह अगर आ में लिखना चाहते हैं चाहे वो भा, मा, या, रा, ला, वा तो उसमें सिर्फ अलिफ जोड़ देंगे वाब, वाफ अलिफ जबर वा सीन, अगर सा लिखना है तो सीन अलिफ जबर सा हो गया दा, दा लिखना है तो दाल के साथ अलिफ जोड़ देंगे अगर ना लिखना है तो यह हो गया नून इसके साथ अलिफ जोड़ दीजिए तो नू अलिफ जबर ना अगर आपको गा लिखना है तो गाफ इस तरह होता है इस पर अलिफ जोड़ दीजिए तो गाफ अल जबर गा तीके तो आ का पॉननसीशन करने के लिए सिर्फ अलिफ ल होते हैं सोरी जितने भी लेटर होते हैं उनका बनाने के लिए चाहे वह का हो खा हो गा हो घा हो चाहो सिर्फ अलिफ जोड़ देंगे क्या जोड़ेंगे अलिफ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा उसका प्रणूंसियेशन आ ठीक है आ लिखने के लिए या जोड़ेंगे अल तो आराम से लीजिए फटा फट लीजिए आगे समझते हैं तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा ना उसमें मैं आपको बताऊंगी कि ऑ आ ई ई उ जो बारक खड़ी होता है हिंदी में उसको उर्दू में कैसे लिखा जाता है और कैसे लिखा जाए धीरे धीरे दो वर्ट से दो लेटर से फिर थ्री लेटर से फिर फोर ऐसे दो तीन चार अक्सर से मैं आपको जीरो से बढ़ाते-बढ़ाते हीरो बना दूंगी उर्दू में बस आप लोग यकीन रखिए ठीक है तो पहले मैं जितना बोल रही हूं उतना कीज अब लोग उर्दू जरूर से खेंगे और जला दिमाग लगाई उर्दू में जिस तरह आप लोग हर चीज में दिमाग लगाते हैं उसमें थोड़ा स sud में दिमाग लगा देना है बात एक ही है बस लेन्गुछ चेंज है तो आज के इस वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट व कुदा हाफिस!